परिचय बच्चों, हम पौधों के विशे में बहुत सारी बातों का अध्ययन कर चुके हैं। चलो, अब हम उच्च पातपों में प्रकाश संशलेशन के विशे में जानते हैं। प्रकाश संशलेशन, प्रकाश उर्चा को रासायनीक उर्चा में परिवर्थित करने की एक प्रक्रिया है. इस प्रक्रिया में गुलुकोस का निर्मान होता है, जो की पौधों द्वारा अनेक गति विधियों में प्रयोग किया जाता है. प्रकाश संशलेशन हरित लवक में होता है, ये हरित लवक पन हरिम होता है, जो की हरे रंग का एक वर्णक है, तथा प्रकाश संशलेशन में भाग लेता है केल्विन चक्र तथा C4 चक्र दो चक्र हैं, जो की प्रकाश संशलेशन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं प्रकाश संशलेशन की दर, प्रकाश की उपलब्धता तथा कारबन डायोक्साइट की सांद्रता इत्यादी से प्रभावित होती है। आता इस मॉड्यूल के अंतरगत हम उच्च पात्पो में प्रकाश संशलेशन का अध्यान करेंगे। उद्देश इस पात के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। प्रकाश संशलेशन को परिभाशित करना। प्रकाश संशलेशन के प्रारंभिक प्रयोगों की चर्चा करना। प्रकाश संशलेशन कहां संपन होता है इसको जानना। प्रकाश संचलेशन में भाग लेने वाले वर्णकों का वर्ण करना, प्रकाश अभिक्रिया का वर्ण करना, एलेक्ट्रोन परिवहन का वर्ण करना, जल के विक्टन को परिभाशित करना, चक्रिये एवं अचक्रिये फोटो फोस्फोरिलेशन का वर्ण करना, रसोप रास्रणी परिकल्पन यानि केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस की चर्चा करना केल्विन चक्र का वर्ण करना सीचार पत का वर्ण करना प्रकाश श्वसन यानि फोटो रैस्पिरेशन की चर्चा करना प्रकाश संशलेशन को प्रभावित करने वाले कारगों का वर्णन करना हम क्या चानते हैं? प्रकाश संशलेशन को इस प्रकार से परिभाशित किया जा सकता है कि ये कारपन डायोकसाइड तथा जल जो की करमशा, वायू तथा म्रदा से लिए जाते हैं एवं प्रकाश की उपस्थिती में पौधों के हरे भागों द्वारा कार्बो हाइड्रेट्स के संशलेशन की एकविधी है. चलो, अब इस टार्च के लिए एक पत्ती का परीक्षन करते हैं. पौधे से एक हरी पत्ती को तोड़ लें. अब चिम्टी की सहायता से पत्ती को उबलते जल में डालें. उसे दो मिनट तक उबलने दें. इसके बाद उबली हुई पत्ती को गर्म परीक्षन नलिका जिसमें 90 प्रतिशत एथेनॉल हो इसमें डालतें. अब गर्म परीक्षन नलिका को गर्म जल में तब तक पड़े रहने दें जब तक की पत्ती रंग ही नहीं हो जाती है अब पत्ती को निकाल कर ठंडे जल से धोलें अब पत्ती को एक सफेज सतह पर फैला लें पत्ती पर आयोटीन के विलियन की कुछ बूंदें डालें ऐसा करने पर पत्ती गहरे नीले रंग में परिवर्तित हो जाएगी जो स्टार्च की उपस्थिती को दर्शाती है तथा ये सिध्ध करती है कि इन में प्रकाश संशिलेशन पाया जाता है प्रारंभिक प्रयोग सबसे पहले उन्होंने एक जल्दी हुई मुम्बत्ती को बंद बेलजार में रखा तथा देखा कि वो मुम्बत्ती जल्दी ही बुझ गई इसके बाद उन्होंने एक चुहे को बेलजार में रखा तथा देखा कि चुहे का भी जल्दी ही दमखुटने लगा इन अवलोकनों के आधार पर उन्होंने ये निशकर्ष निकाला कि चाहे जल्दी मुमबत्ती हो अथवा कोई प्राणी जो वायू में सांस लेते हैं वे हवा को ख्षती पहुँचाते हैं जब उसने उसी बेलचार में एक पुदेने का पौधा रखा तो उसने पाया कि चुहा जीवित रहा और मुमबत्ती भी सतत जल्दी रही इन अवलोकनों के आधार पर उन्होंने ये निशकर्ष निकाला कि पौधा वायू को पुना स्थापित करता है जिसकी मुमबत्ती तथा चुहे द्वारा ख्षती की गई थी जौन इंजेन हाउज ने ये प्रमानित किया कि प्रकाश संशलेशन के लिए सूरे का प्रकाश आवशक होता है इंजेन हाउज ने अपने एक परिशक्रित प्रयोग में एक जलिये पौधे के साथ ये दिखाया कि तेज धूप में पौधे के हरे भाग के आसपास छोटे-छोटे बुलबुले बन गए थे जबकि अंधेरे में रखे गए पौधे के आसपास बुलबुले नहीं बने थे इन बुलबुलों की पहचान आकसीजन के रूप में की गई जूलियस वोन सेचस प्रयोग उसने बताया कि पौधे के हरे भाग में गुलकोस बनता है और गुलकोस प्राया स्टार्च की रूप में संचित होता है टी डवल्यू एंजिलमैन प्रयोग उसने प्रिज्म की सहायता से प्रकाश को स्पेक्ट्रमी घटकों में अलग किया और फिर एक हरे शेवाल क्लेडोफोरा को प्रदीप्त किया गया बैक्टीरिया प्रमुक्ता लाल और नीले प्रकाश क्षेत्रों में एक अत्र हो गए थे कॉर्नेलियस वैन नील ने बताया कि प्रकाश संचिलेशन एक प्रकाश आधारित प्रतिक्रिया है प्रकाश संचिलेशन एक रासायनिक प्रतिक्रिया है प्रकाश संचिलेशन कहां संपन होता है प्रकाश संशलेशन हरित लवक में होता है जो की पौधों के सभी हरे भागूं तथा पत्तियों जो की प्रकाश संशलेशन का मुख्य स्थान है उनमें उपस्तित होता है प्रतेक हरित लवक हरित लवक आवरन से घिरा होता है जो की तीन पर्तों से युक्त होता है वे इस प्रकार हैं बाहे जिल्ली, आंतरिक जिल्ली स्थान और आंतरिक जिल्ली, इसमें पीठिका यानि स्ट्रोमा, थाइलेकौाइट्स, ग्रेनम, पटलिका, लिपिट, ग्लोब्यूल्स, स्टार्च की कडिकाएं और राइबोसोम पाए जाते हैं। प्रकाश संशलेशन की दो अवस्थाएं होती हैं। प्रकाश अभिक्रिया और आप्रकाशी अभिक्रिया। हरिति लवक प्रकाश संशलेशन की दोनों अवस्थाओं में समलित होता है। प्रकाश अभिक्रिया में जिल्ली तंत्र प्रकाश उर्जा को ग्रहन करता है तथा ATP एवं NADPH का संशलेशन करता है। अभिक्रिया के परिणाम पर निर्भर होती है। प्रकाश संशलेशन में कितने वर्णक भाग लेते हैं। क्लोरोफिल B, जेंतोफिल और काटिनॉइट। क्लोरोफिल A पाधब जगत में पाया जाने वाला एक प्रकाश संशलेशन करता है। ये नीले हरे रंका होता है। तथा ये चक्रिये एवं अचक्रिये फोटो फोस्फोरिलेशन के दोरान इलेक्टरानों के उच्चरजन के लिए उत्तरदाई होने के कारण प्राथमिक संशलेशक वर्णक कहलाता है। क्लोरोफिल B पीले हरे रंका होता है। क्लोरोफिल B स्वयम दोरा अफ्शोशित उर्जा को क्लोरोफिल A को इस्थानांतरित करता है। इस प्रकार ये एक सहायक वर्णक कहलाता है। काटिनोएड तथा जेंतोफिल काटिनोएड लाल पीले तथा नारंगी रंग के लिपिट योगिक होते हैं। ये प्रकाश उर्जा को अफ्शोशित करते हैं, तथा प्रकाश संशलेशन में उप्योक के लिए इस उर्जा को क्लोरोफिल A में इस्थानांत रित करते हैं. ये फोटो आक्सिकरण से क्लोरोफिल अणों की रक्षा भी करते हैं. जन्तोफिल पीले रंगे होते हैं, ये क्लोरोफिल के साथ प्रकाश संचलेशन में भाग लेते हैं प्रकाश अभिक्रिया क्या है? प्रकाश अभिक्रिया में सौर उर्जा क्लोरोफिल द्वारा अफ्शोशित की जाती है, तथा अभिक्रियाओं की एक श्रिंखला में ATP और NADPH का निर्माण होता है इस प्रक्रिया में जल का विक्टन होता है, तथा उपोत्पाद के रूप में आउक्सीजन का निश्कासन होता है प्रकाश अभ्शोशित वर्णग थाईले कोईट जिलियों में इस्थित होते हैं क्लोरोफिल P680 तथा P700 इन जिलियों में उपस्तित होते हैं P680 तथा P700 अणू अभिक्रिया केंद्रों या प्रकाश केंद्रों का निर्मान करते हैं अभिक्रिया केंद्र वर्णग अणू सेकड़ों प्रकाश आधारित समो वर्णकों के साथ जुड़ा होता है सहायक वर्णक तथा अन्य क्लोरोफिल अणू स्वर उर्जा का सनलवन करते हैं तथा इसे अभी क्रिया केंद्र को भेशते हैं ये लाइट हार्वेस्टिंग या एंटनी अणू कहलाते हैं वर्णक अनूओं का गुच्छा जो कि अपनी उर्जा को P680 को इस्था नांतरित करते हैं 680 NM की तरंग देर्ध पर या इससे नीचे अफशोशित करते हैं P680 के साथ मिलकर ये फोटो सिस्टम प्रथम या फोटो सिस्टम दूतिय का निर्मान करते हैं इसी प्रकार P700 भी वर्णक अनूओं के साथ फोटो सिस्टम प्रथम या फोटो सिस्टम दूतिय का निर्मान करते हैं जो कि 700 NM पर या इससे नीचे प्रकाश को अफशोशित करते हैं इलेक्ट्रोन परिवहन दूनों फोटो सिस्टम इसमें भाग लेते हैं तथा P680 या PS2 त्वारा निशकासित इलेक्ट्रोन वापस नहीं आता है किन्तु PS1 की सहयता से ये NADP Plus से गुजरता है PS1 का अभिकरिया केंद्र के इलेक्ट्रोन परिवहन इलेक्ट्रोन भी लाल प्रकाश की 700 NM तरंग डैर्द को अफशोशित करके उत्तेजित होता है और ये अन्नेक ग्रही अणूं में जिसका अपचयोपचय यानि रिडॉक्स विभाव अधिक हो इस्थानांत्रित होता है ये इलेक्ट्रोन्स पुना अधोगामी गती करते हैं परन्तो इस पार वे उर्जा से प्रचुर NADP अणूं की ओर जाते हैं ये इलेक्ट्रोन्स NADP को अपचयित कर NADPH प्लस और H प्लस को बनाते हैं इलेक्ट्रोन के इस्थानांत्रन की ये सारी योजना PS2 से शुरू होकर शिक्रो परिग्राही की ओर इलेक्ट्रोन परिवहन श्रेंखला से होते हुए PS1 तक इलेक्ट्रोन की उत्तेजना अन्निक रही में इस्थानांत्रण और अंत में अधोगामी होकर NADP Plus को अपचाइद कर NADPH Plus H Plus के बनने तक होती है ये सारी योजना Z के आकार की होती है इसलिए इसे Z स्कीम कहते हैं जल का विक्टन ये प्रदीप्त हरित लवक में H2O का हाइडोजन तथा ऑक्सीजन में विखंडन होता है प्रोटीन का एक छोटा कॉम्प्लेक्स फोटो सिस्टम दो से जुड़ा होता है ये ऑक्सीजन निर्मान कॉम्प्लेक्स कहलाता है आक्सीजन निर्माण कॉम्प्लेक्स केंद्र जल यानी H2O, आक्सीजन, H+, तथा इलेक्ट्रॉन में आक्सीक्रित हो जाता है इस प्रक्रिया के दौरान, C-Ca2+, तथा Mn2+, की आविशक्ता होती है चक्रिये एवं अचक्रिये फोटो, फोस्फोरिलेशन जब फोटोन, फोटो सिस्टम एक को सक्रिये करते हैं, तब इलेक्ट्रॉनों का एक जोड़ा उच्च उजैस्तर तक पहुँच जाता है ये प्रात्मिक ग्राही द्वारा ग्रहन किये जाते हैं, जो की इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र से होकर गुजरते हैं, तथा अंत्ताह क्लोरोफिल P-700, यानि PSI में वापस लौटाते हैं प्रोटोन प्रावर्ता ATP के संशलेशन को सक्रिये बनाता है ये प्रक्रिया चक्रिये होती है, अताह ये चक्रिये फोटो फोस्फोरिलेशन कहलाती है ये हरे पौधों में पाया जाता है, तथा इसमें PS प्रधम तथा PS द्वितिये फोटो सिस्टम दोनों ही समलित होते हैं इस अवस्था में दोनों फोटो सिस्टम प्रदीप्त होते हैं, तथा NADP Plus से P680 तक इलेक्ट्रोनों का नियत प्रवा होता है रसो परा सरणी परिकल्पना कैमियो अस्मोटिक हाइपोथेसिस रसो परा सरणी परिकल्पना हरित लवक में ATP संशिलेशन का फ़र्लन करती है रसो परा सरणीय के लिए एक जिल्ली, एक प्रोटोन पंप, एक प्रोटोन प्रमर्था तथा ATP ह की अविशक्ता होती है थाईलेकोईट जिल्ली में प्रोटोन जिल्ली के अंदर जूकी अफकाशिका यानि लिूमेन में इस्थित होती है उसकी तरफ संग्रहित हो जाते हैं प्रोटोन प्रमर्था निमनलिखित कारणों के कारण विक्सित होती है जल विक्टन अभिक्रिया जिल्ली की आंत्रिक सतह में होती है इसलिए इस अभिक्रिया में निर्मित हाइटोजन आयन अफकाशिका यानि लियुमेन में संचित हो जाते हैं फोटो फोस्फोरीलेशन के दौरान जब इलेक्ट्रोन वहकरूं स्वयम के इलेक्ट्रोनों को जिल्ली की अंत्रा सतह में इस्थेत इलेक्ट्रोन वहक को भीजता है तब प्रोट्रोन जिल्ली की अंत्रा सतह यानि अफकाशिका में मुक्त होते हैं NADP, Reductus Enzyme जिली के स्ट्रोमा की ओर होता है PS1 के इलेक्ट्रोन ग्राही से आने वाले इलेक्ट्रोन्स के साथ साथ प्रोटोन NADP को NADPH प्लस H में अपचाइद करने के लिए आवशक होता है ये प्रोटोन पीटिका स्ट्रोमा से ही आते हैं परिणाम सोरूप स्ट्रोमा में उपस्थेत प्रोटोनों की संख्या घर जाती है तथा अफकाशिका में उपस्थेत प्रोटोनों की संख्या बढ़ जाती है इसलिए थाईलेकोईड जिली के आरपार एक प्रोटोन प्रवनता इस्थापित हो जाती है प्रोटोन प्रवन्ता के तूटने पर उर्जा मुक्त होती है ये प्रवन्ता इसलिए भंग होती है क्यूंकि H प्लस जिलिका में मौजूद ATPH के पारगमन वाहिका F0 के मात्यम से पीटिका यानि स्टोमा में गतिशील होता है ATPH इस एंजाइम के दो भाग है F0 और F1 ATPH के करण F1 में संरूपन परिवर्थन आता है जिससे की एंजाइम उर्जा से प्रचूर ATP अणों का संशिलेशन कर साथा है ATP तथा NADPH कहां उपियोग होते हैं ATP तथा NADPH प्रकाशी अभिक्रिया में निर्मित होते हैं तथा ये भोजन के संशिलेशन की प्रक्रिया को संचालित करते हैं ये प्रकाश संशिलेशन का जैव संशिलेशन चरण कहलाता है मेलविन केलविन ने पता लगाया कि कार्बन डायोकसाइट के फिक्सेशन का पहला उत्पाद एक तीन कार्बन वाला कार्बनिक अमल था इस पहले उत्पाद का नाम तीन फॉस्फो ग्लैसरिक अमल या पीजे है कुछ पौधों में कार्बन डायोकसाइट के फिक्सेशन के पहचाद प्रथम उत्पात के रूप में एक अमल औकसेलो एसिटिक अमल हत्वा OAA पाया जाता है CO2 के प्रात्मिक ग्राही ग्राही अनू एक पांच कार्पन वाला कीटो शुगर यानी शरकरा था ये रुबियोलोज एक से पांच बिस फोस्फेट यानी आर्यू बीबी था केल्विन चक्र में तीन अवस्थाएं होती हैं जोकी निम्न प्रकार है कार्पोकसिली करण, रिडेक्शन यानी अपचयन, रीजनेरेशन यानी पुनुरुद भवन कार्पोकसिली करण, कार्पोकसिली करण में कार्पन डाई ओकसाइट यानी CO2, पांच कार्पन अणू जिसे आर्यू बीबी कहते हैं, इनके साथ संयोजित होता है तथा परिडाम सरूप छे कार्पन वाला अणू बनता है, जोकी अईस्थिर होता है तथा तुरंत ही तीन कार्बन अणू तीन फोस्फोगली सेरेट में परिवर्तित हो जाता है प्रतिक क्रियाओं की एक श्रंखला है जिसमें गुलुकोस बनता है इस चरण में प्रतिक सीओ टू अणू के स्थिरन हेतू ATP के दो अणू का अपयोग फॉस्फोरिलेशन के लिए तथा NADPH के दो अणूओं का अपयोग अपचयन हेतू होता है पत से गुलुकोस के एक अणू को बनाने के लिए CO2 के 6 अणूओं के योकी की करण तथा चक्करों की अविशक्ता होती है रीजनेरेशन यानि पुनरुद भवन अविरत केल्विन चक्र के लिए RUBP के अणूँ का रीजनेरेशन यानि पुनरुद भवन अवशक होता है सी चार पथ पौधे जोकी शुषक उष्ण कटिबंधी क्षित्र में पाई जाते हैं उनमें सी चार पथ होता है सी चार पथे सी तीन पथों की तुल्ला में दिन का ताप, तेजधू, सूखा तथा नाइट्रोजन की कमी आदि स्थितियों में बेहतर अनुकूलित होते हैं सी चार पथों की विशेश प्रकार की शारीरी की होती है जिसे क्रैंजी शारीरी की कहते है C-4 पौधों के सवहन बंडल यानि पूलाच्छद यानि बंडल शीत कोशिकाओं द्वारा चारों ओड से घिरे होते हैं मक्का, गन्ना, अम्रत, जौर आदी C-4 पौधों के उधारण C-4 पत की क्रियाविधी मध्यो तक कोशिका के कोशिका द्रव में फोस्फोइनोल, पाईरुवेट, कार्बोकसिलेज की क्रियादवारा कारबन डायोकसाइट का प्रात्मिक ग्राहियनू फोस्फोइनोल, पाईरुवेट है ये चार कारबनवाला यॉगिक औकसेलो एसिटेट का निर्मान करता है तथा ये एक अन्य चार कारबनवाली यॉगिक जिसे मैलिट कहते हैं उसमें परिवर्टित हो जाता है तथा NADPH का निर्मान करता है अब मेलेट यानी पुला छद, बंडल शीथ, कोशिकाओं को इस्थाना अंतरित हो जाता है चार कारबन वाला मेलेट विकारबनी कृत होकर कारबन डाय ओकसाइड एक तीन कारबन वाला यौगिक, पायरुवेट तथा NADPH का निर्माण करता है कारबन डाय ओकसाइड राई ब्लोज बिस फॉसफेट के साथ जुड़कर कैल्विन चक्र में सम्मिलिध हो जाती है उद्पन हुई पायरुवेट मध्योतक कोशिकाओं में पुना प्रवेश करता है जहां पर ये ATP से प्रतिक्रिया करता है तथा फॉसफोई नोल पायरुवेट में बदल कर पुना C4 चक्र को प्रारंब करता है प्रकाश श्वसन यानि फोटो रैस्पिरेशन प्रकाश श्वसन यानि फोटो रैस्पिरेशन वह प्रक्रिया है जिसमें की प्रकाश संशलेशन के दौरान सूर्य के प्रकाश की उपस्तिती में पौदे ऑक्सीजन का उपभूग करते हैं तथा कारबन डायोकसाइड मुक्त करते हैं जिसके परिणाम सूरू प्रकाश संशलेशित उत्पात में कमी आती है तथा एटीपी का निर्मान नहीं होता है सी तीन पौधों में रुबिस्को एंजाइम में आक्सीजन की तुलना में कारबन डायोकसाइड के लिए अधिक बंधुता पाई जाती है तथा ये सापेक्षु सांधरता पर आधारित होती है गर्म शुष्क दिनों के दौरान पौधे वाशपोस सरजन द्वारा जल की कमी से बचने के लिए अपने स्टोमेटा को बंध कर लेते हैं जिसके कारण कारबन डायोकसाइड पत्तियों में प्रवेश नहीं कर पाती है तथा आक्सीजन के अणूर का प्रयोग किया जाता है तथा इससे एक विशेले तत्व फोस्वोगलाई कोलेट का निर्माण होता है इस विधी में प्रकाश श्वेसन के दौरान किसी भी ATP का निर्माण नहीं होता है जबकि C4 पौधों में प्रकाश श्वेसन नहीं होता है इसका कारण ये है कि इनमें एक ऐसी प्रनाली होती है जो एंजाइम एस्थल पर कारण डायोकसाइड की सांद्रता को बढ़ा देती है ऐसा तब होता है जब कारण डायोकसाइड पौलाचध यानि बंडल शीत कोशिकाओं में मुक्त होती है प्रकाश संशिलेशन को प्रभावित करने वाले काराग ब्लैक मैन का लौ अफ लिमिटिंग फैक्टरस दर्शाता है की प्रकाश संशिलेशन की दर लिमिटिंग फैक्टरस द्वारा प्रभावित होती है उधारन प्रकाश या कारबन डायोकसाइड प्रकाश प्रकाश की कम तीव्रता प्रकाश की तीव्रता में वृत्धी होने पर प्रकाश आधारिये अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है तथा इसके परिडाम सरूप प्रकाश संचलेशन की दर में वृत्धी हो जाती है यद भी फोटोनों की अधिक संख्या पत्ती पर पड़ती है तो फल सरूप प्रकाश संचलेशन का उत्पाद भी बढ़ता है प्रकाश की तीवरता उच्य होने पर प्रकाश संचलेशन की दर सीमित हो जाती है तथा ये क्लोरोफिल के अणवों को चती पहुंचा सकती है कार्बन डाई ओक्साइट की सांद्रता जब कार्बन डाई ओक्साइट की सांद्रता बढ़ जाती है तो आप प्रकाशी अभिक्रिया में कार्बन के कार्बोहाइडरेट में परिवरतन की दर भी बढ़ जाती है तथा इस प्रकार प्रकाश संशलेशन की दर तब तक बढ़ती रहती है जब तक की अन्य कारक द्वारा ये सीमेत नहीं की जाती है वायू मंडल में कारवन डायोकसाइट की सांद्रता बहुत कम होती है बढ़ती हुई सांदृता भी प्रकाश संचलेशन की दर को पढ़ाती है लेकिन ये तब स्थाफित हो जाती है जब स्थरीकरण की दर अधिकतम पहुचाती है ताब प्रकाश संचलेशन की प्रकाशी अभिक्रिया ताप से कम प्रभावित होती है, जबकि आप्रकाशी अभिक्रियाएं ताप द्वरा प्रभावित होती हैं, जब एंजाइम अभिक्रियाओं को उत्प्रे रिद करते हैं, यदि भी एंजाइम अनुकूलतम तापमान पर पहु दुगनी हो जाती है, तथा ये अनुकूलतम तापमान पार करने पर जब एंजाइम विक्टित हो जाते हैं, तो ये घट जाती है। जल प्रकाश संशलेशन का अभिकारक है, एक पौधा अपने पून अफशोशन में केवल एक प्रतिशत से भी कम जल का प्रयोग करता है, तथा शेश जल का वाश्पोस सर्जन हो जाता है। क्या आप चानते हैं, फपून नाशी प्रकाश संशलेशन को पढ़ाता है, जिससे संभावित उपज भी बढ़ जाती है। शोट से ये पता लगा है कि फपून नाशी में F-500 पाया जाता है, जो कि पौधों को वातावरण के आगहातों के वृत्थ सहायक बनाता है। जनिफर हॉलेंड, PST ने कहा है कि प्रकाश संशलेशन पौधों में उर्जा उत्पत्ती का एक चालग इंजन है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराएं। प्रकाश, संशलेशन, कार्बन डायोकसाइड तथा जल, जो की क्रमशा, वायू तथा म्रदा से लिए जाते हैं। एवं प्रकाश की उपस्तिती में पौधों के हरे भागों दोहरा कार्बो हाइड्रेट्स के संशलेशन की एकविदी है। प्रकाश संशलेशन हरे दिलवक में पाये जाता है, जो की पौधों के सभी हरे भागों में उपस्तित होता है। पत्ति में हम जो रंग देखते हैं वो क्लोरोफिल A, क्लोरोफिल B, जन्तोफिल तथा कार्टिनॉइट के कारण होता है। प्रकाश अभिक्रिया में सौर उर्जा क्लोरोफिल द्वारा अवशोशित की जाती है तथा अभिक्रियाओं की एक श्रिंखला में ATP और NADPH का निर्मान होता है। एक की साहिता से ये NADP PLUS से गुजरते हैं। यह प्रक्रिया अचक्रिये फोटो फोस्फोरिलेशन कहलाती है। केल्विन चक्र की तीन अवस्थाएं कार्बोक्स लीकरण, रेडक्षन यानि अपचयन तथा रीजनरेशन यानि पुनरुद भवन होती है। सी जार पौधों की विशेश प्रकार की शारीरिकी होती है, जिसे क्रेंजी शारीरिकी कहते हैं। तथा कार्बन डायोक्साइट का प्रात्मिक ग्राहियनू फोस्फोईनोल पाइरुवेट है। प्रकाश श्वसन यानि फोटो रैस्पिरेशन वह प्रक्रिया है, जिसमें प्रकाश संशिलेशन के दौरान सूरी के प्रकाश की उपस्तिती में पौधे ऑक्सीजन का उपभूग करते हैं, तथा कार्बन डायोक्साइट मुख्त करते हैं। जिसके परिडाम सरूप प्रकाश संशिलेशित उत्पात में कमी आती है, तथा ATP का निर्मान नहीं होता है। प्रकाश कार्बन डायोक्साइट की सांद्रिता, तथा जल प्रकाश संशिलेशन को प्रभावित करने वाले कारक हैं।